कर्म फल मरने के बाद स्वर्ख के द्वार पर चार व्यक्ति खड़े थे इन चार व्यक्ति में पहला राजा था दूसरा एक बिजनेसमेन था तीसरा पंडित था और चौथा एक आम आदमी मजदूर था किसी को भी यह नहीं पता था कि कौन स्वर्ख के अंदर प्रवेश कर पाएगा और कौन वहीं से वापस लोटा दिया जाएगा सब स्वर्ख का दरवाजा खुलने की रहा देख रहे थे और आपस में बात कर रहे थे जैसे कि राजा को मरने से पहले से ही आदत थी उसने अपन की संभावना है कि मैं ही स्वर्ख में जाऊंगा फिर व्यापारी ने अपनी बात सामने रखी वहां बोला मैंने धर्दी पर खुब धन कमाया और उस धन से मैंने सैकडों लोगों की मदद की इसलिए मैं ही स्वर्ख का हगदार हूँ अब बारित ही पंडित की तो पंडित से मूँ खोला और सब को ही हगा चाहे तुम जो सोच लो लेकिन इहां बात तो तैय है कि स्वर्ख के दरवाजे खुलेंगे तो मेरे लिए ही सब जानते हैं कि पंडित दिन राद भगवान को याद करते हैं इसलिए स्वभाविक है कि इस स्वर्ख में पंडित का स्वागत क जब सब ने अपना अपना पक्षरक दिया तब सब की नजर उस मजदूर पर थी। जो चुप चप अपनी नजरे नीचे जुकाए बिना कुछ बोले वहीं खड़ा रहा। स्वरक का दरवजा खुला और वहां पर एक देवदूद आकर खड़ा हो गया। देवदूद के हाथों में एक पुष्टक थी जिसमें इन सबी के कर्मों के बारे में लिखा हुआ था। देवदूद ने सबसे पहले राजा को अपने पास बुलाया और उसको पूछा तुम बताओ तुमने अपने जीवन में क्या क्या अच्छे कर्म किये हैं मैं उन्हें इ पुष्छाल थे सबी बड़े आनन से रहते थे मैंने उन्हें कभी भी किसी भी चीज की कमी नहीं होने दी यहीं मेरे अच्छे कर्म हैं देवदूद ने अपने पुस्तक में देखा और देखने के बाद राजा से कहा तुम सच बोलते हो तुमने अपने राजी के प्रजा क बहुत सुखी रखा था लेकिन तुमने अपने राजी की सीमा बढ़ाने के लिए जितने युद किये थे उन युद की वज़ा से हजारों सैनिकों ने अपनी जान गवा दी थी उन हजारों सैनिकों के परिवार के दुख का कारण तुम बने थे इसलिए तुम स्वर्ग में नहीं आ सकते अब बारी थी व्यपारी की व्यपारी से जब देवदूत ने पूछा कि तुम्हारे अच्छे कर्म क्या है तब व्यपारी ने उससे कहा मैंने सैक्डों लोगों को खाना खिलाया है कई आश्रमों में दान किया है कई निराच्छित लोगों के लिए घर बना कर दिया है यहां मेरे अच्छे कर्म है देवदूत ने फिर से अपने पुस्तक में ध्यान से देखा और देखने के बाद व्यपारी से कहा तुम्हारा कहना भी ठीक है कि तुमने बहुत दान धर्म किया है लेकिन यहां दान धर्म तुमने जिन पैसों से किया है उन पैसों को क पमाने के लिए तुमने ना जाने कितने जूट बोले हैं, कितनी हेरा फेरियां की हैं और कितनी मिलावटे की, इसलिए तुम भी स्वर्ग में नहीं आ सकते, जब पंडित से यही सवाल किया गया तो पंडित ने बड़े ही आत्मे विश्वास के साथ कहा, मैंने अंगिनत तक के अंदर जांक कर देखा और पंडित से कहा, आपने जितने भी लोगों को जो भी ग्यान दिया है, उन बातों पर खुद कभी अमल नहीं किया, आपने यग्य पूजा या भगवान का नाम ने स्वार्थ भाव से कभी नहीं लिया, इसलिए आपका भी स्वर्ग में आना प्रतिबंदित हैं, मजदूर यहां सब देखकर हैरान था, वह अब तक जिहें, महान समस्ता आ रहा था, उनकी व्याक्या स्वर्ग के दर्वाजे पर आकर बदल गई थी, दर्दी पर जिन कामों को अच्छा समझा जाता है, उनका यहां पर कोई मुल्य नहीं था, यमदू मैं जानता हूं कि मैं भी स्वर्ग में आने के लायक नहीं हूं, लेकिन मैं फिर भी एक बार बाहर से ही स्वर्ग को जांग कर देखना चाता हूं, बस इससे ज़्यादा मेरी कोई इच्छा है ही नहीं, क्योंकि ऐसी इच्छा पालने के लिए मैंने जीवन में कुछ भी नह किया है मैं पूरा दिन मेहनत करता और जो भी पैसे कमाता उन्हें अपने परिवार के पालन पोशर में खर्श कर देता इसलिए दान धर्म के लिए कुछ बचता ही नहीं लोगों की भला में क्या सेवा करता क्योंकि काम के बाद जो थोड़ा सा समय मिलता उसको अपने ही देवदूत ने अपनी पुस्तक में बड़े ध्यान से देखा और थोड़े देखते ही रहा फिर उसने मजदूर से पूछा कि तुम याद करके बताओ तुमने कभी तो कोई अच्छा काम किया होगा मजदूर ने थोड़े देर सोचने के बाद बोला हा मुझे थोड़ा थो देखने लगा तब मैंने अपनी रोटी उसे खिला दी थी और उस दिन मैं खुद भूका सोया था मजदूर की बाद सुनने के बाद देवदूत मुस्कुराया और मजदूर को बड़े सम्मान से स्वर के अंदर लेकर गया दोस्तो अच्छे कर्म लोग महमाया इन सब भाव में आकर नहीं किये जाते और ना ही उन्हें अच्छे कर्मों की श्रेड़ी में गिना जाता था है निस्वारत भाव से किया गया एक ही अच्छा कर्म भी आपके चीवन के सारे पाफ़ धोने की शक्ति रखता है इसलिए जब भी मौका मिले निस्वारत भाव से और कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद अपना ध्यान रखिए मिलती हूं अगली नई कहानी के साथ बाबाई